जय हिंद, Future of India आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे आज Empower India limited company के बारे में। इस स्टॉक के बारे में सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो यही कि इसका जो प्राइस नीचे आ रहा है कब तक नीचे आएगा, प्राइस कहाँ पे आखिर जाके ठहरेगा और फिर यहाँ से प्राइस ऊपर उठेगा, ताकि जो लोग हाल फिलहाल के दिनों में बाई किए हैं, जिनको लॉस हो रहा है, उनको थोड़ी राहत मिल सके। तो इसी वीडियो में इस सवाल के जवाब को ढूंढने का प्रयास करेंगे। आपको बताऊंगा कि आप किसी भी लेवल पर बाई किए हैं और यदि आपको इस स्टॉक में नुकसान हो रहा है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। स्टॉक के दिन बदलने वाले हैं। प्राइस यानी कि अब जो लगातार नीचे आ रहा है वो ऊपर जाते हुए आ, ऐसा संजोग बन रहा है कि प्राइस सब ऊपर जाने के संकेत चार्ट पर दिखने लगे। तो सबसे पहले हम लोग टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से यानी कि चार्ट के माध्यम से ही समझते हैं चीज़ों को, और उसके बाद तमाम जो फैक्टर्स होते हैं जिसके ऊपर और भी शेयर प्राइस डिपेंड करता है ऊपर नीचे जाने का, उसको भी हम लोग इसमें एनालिसिस करेंगे। तो चलिए सीधे चलते हैं एक साल के चार्ट पर। पहले मैं एक साल के चार्ट पर आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। तो देखिए अभी हम लोग आ गए हैं एक साल के चार्ट पर और यहाँ पर देखेंगे तो स्टॉक का प्राइस यहाँ तकरीबन चार रुपए के करीब चला गया था और वहाँ से फिर प्राइस नीचे आना शुरू हुआ। तो अब जो प्राइस आ रहा है तीन रुपए के लेवल तक अभी लगभग लगभग आ गया है। क्या प्राइस तीन रुपए के भी नीचे आ सकता है? इसकी उम्मीद थोड़ी कम है, इसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है कि तीन रुपए के नीचे आ जाए, क्योंकि प्राइस जितना नीचे से प्राइस आपको उठना शुरू हुआ था और इतना नीचे से बढ़ के प्राइस इतना ऊपर गया है। तो देखिए होता क्या है कि जब भी प्राइस काफ़ी बढ़ जाता है तो थोड़ा सा रिट्रेसमेंट करने के लिए या और प्रॉफिट बुकिंग होता है, तो इस वजह से भी प्राइस थोड़ा सा नीचे करेक्शन करने के लिए आता है, करेक्ट होने के लिए आता है। तो यहाँ पे आ रहा है रिट्रेसमेंट करके थोड़ा सा प्राइस सपोर्ट लेगा और फिर यहाँ से प्राइस ऊपर उठेगा, तो फिर इससे भी ऊपर आपको जाते हुए दिखेगा। कहाँ तक जाएगा उसको हम लोग आगे समझेंगे, लेकिन फिलहाल आप ये समझ लीजिए कि आप किसी भी लेवल पर इस स्टॉक में बाई किए हैं। मान लीजिए हो सकता है कोई व्यक्ति एकदम टॉप पे ही बाई किया हो, चार रुपए के करीब बाई किया हो, और जैसे उसने बाई किया उसके बाद इसमें लग गया लोअर सर्किट और प्राइस नीचे आने लगा। लोअर सर्किट लगा, उसके बारे में भी बात होगी। तो आपको जैसे मैंने बताया कि प्राइस को तीन रुपए के नीचे आने के चांसेस कम है, तो आप बस वेट कीजिए, तीन रुपए तक का आकर देखिए प्राइस क्या करता है। यहाँ तक आने के बाद प्राइस इसी लेवल के आसपास थोड़ा सा समय बिताएगा और समय बिताएगा फिर प्राइस आपको ऊपर निकलेगा। तो यदि बहुत ज़्यादा आप काम का पैसा लगा दिए हैं या आपको डर लग रहा है, तो जब प्राइस यहाँ से सपोर्ट लेके चार रुपये तक जाएगा तो आप बेच के निकल जाइएगा। जो रिस्की प्लेयर हैं वो इसको होल्ड करेंगे, क्योंकि Empower India लिमिटेड का बेसिकली जो काम है और जो फंडामेंटल है, फंडामेंटल तो खैर बाद में आता है, काम के बेसिस पे इस स्टॉक के इस स्टॉक में ग्रोथ आगे रहेगा, इस कंपनी के शेयर प्राइस में डिमांड रहेगा, इसलिए जो रिस्की प्लेयर है होल्ड करेंगे। और मैंने बताया कि प्राइस तीन रुपये के लेवल तक आने के बाद फिर प्राइस ऊपर उठेगा और कहाँ तक जाएगा उसको समझने के लिए यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट ओपन करते हैं। मैक्सिमम चार्ट में देखिए इस स्टॉक का प्राइस मैक्सिमम आपको दस से ग्यारह रुपये तक आपको जाते हुए दिखा है। हम दस रुपये तक का ही इसका रेजिस्टेंस लेके चलते हैं। हालांकि उसके पहले भी छोटे छोटे रेजिस्टेंस है, आठ रुपये पर भी है, छः रुपये पर भी है। तो जब प्राइस, अब देखिए प्राइस एकदम नीचे से फिर से उठना शुरू होता है, यहाँ पे देखिए आप, और यहाँ से उठ के प्राइस चार रुपये तक गया। ये कोई साधारण बात नहीं है, कहने का मतलब काफ़ी ज़्यादा इसमें उछाल आ गया था, थोड़ा सा करेक्शन बनता था, वही प्राइस करेक्ट होने के लिए थोड़ा सा नीचे आ रहा है। फिर ये क्या करेगा कि जैसे मैंने बताया कि तीन रुपये के आसपास आके फिर प्राइस यहाँ से उठेगा, तो इजीली चार रुपये के लेवल को तो इजीली पार कर जाएगा। पहले आएगा इस रेजिस्टेंस के पास, छः रुपये के लेवल के पास। इसका जो पहला टारगेट कह लीजिए या रेजिस्टेंस कह लीजिए छः रुपये होगा, फिर आठ रुपये और फिर फाइनल पड़ाव तो खैर फाइनल नहीं कहेंगे, लेकिन मैक्सिमम जो आने के बाद समय बिताएगा दस रुपये के आसपास। यहाँ पे जब प्राइस आएगा तो यहाँ पे काफ़ी समय बिताएगा और फिर समय बिता के ऊपर निकलेगा तो एक नया टारगेट, एक नया हाई इस स्टॉक में ऑल टाइम हाई आपको दिखेगा। तो आपको करना क्या है कि बस थोड़ा वेट करना है कि प्राइस तीन रुपये के लेवल तक आने के बाद कैसा रिएक्शन करता है। आप इसमें देखिए तीन रुपये तक आता है तो यहाँ से क्या थोड़ा और नीचे आ सकता है क्या, तो देखिए हल्का फुल्का नीचे आ सकता है, वो मैटर नहीं करता है। मेन है कि तीन रुपये के आसपास आके यहाँ पे समय बिताए और समय बिताएगा तभी प्राइस फिर यहाँ से ऊपर निकलेगा और जिसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है जो मैंने आपको बताया। बी एस इंडिया की वेबसाइट पर जब आप देखते हैं Empower India लिमिटेड को, तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि ये stock E S M stage two में भी है। अब यहाँ पहले देखिए ये स्टॉक आपको लोअर सर्किट में चलते हुए दिख रहा है, तकरीबन इक्कीस मार्च से ये स्टॉक लोअर सर्किट में चल रहा है। और सामान्यतः होता यह है कि छोटी कंपनियों में जब भी लोअर सर्किट लगता है किसी भी स्टॉक में, कुछ छोटे स्टॉक हो, Penny stock हो, तो उसमें लोअर सर्किट लगने के साथ ही वो स्टॉक को सेबी द्वारा ई एस एम या जी एस एम की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। हालांकि आजकल जी एस एम की कैटेगरी में कम ही डाला जा रहा है, ई एस एम वाले कैटेगरी में ज़्यादा डाला जाता है। एनहांस सर्विलांस मेजर इसका फुल फॉर्म होता है। अब इसमें दिक्कत ये हो जाता है कि लोअर सर्किट में क्या है कि कभी किस, किसी किसी दिन लोअर सर्किट हटेगा भी, लेकिन ई एस एम स्टेज में आ गया ना तो फिर बेचने में और ज़्यादा परेशानी होने लगती है। इस मान लीजिए किसी दिन लोअर सर्किट हटा भी थोड़े टाइम के लिए, फिर भी आप नहीं बेच पाएंगे जब तक ये E S M stage two में रहेगा, क्योंकि इसमें ट्रेडिंग ऐसे स्ट्रक्चर हो जाते हैं कई बार। तो आपको ये भी ध्यान रखना होगा। हालांकि जैसे लोअर सर्किट हटेगा तो फिर ये ई एस एम स्टेज भी ज़्यादा समय तक नहीं रहता है, ई एस एम स्टेज तो वैसे भी ज़्यादा समय तक नहीं रहता है, ये हट जाता है, थोड़े समय के लिए होता है। तो एक बार प्राइस को आप जैसे मैंने बताया कि तीन रुपये तक प्राइस को आने दीजिए, फिर वहाँ पे देखिए किस तरीके से क्या हो रहा है और सारी चीज़ें फिर वहाँ से सॉर्ट आउट होने लगेंगे। और आपको आपका मेन मोटिव है कि प्राइस को यहाँ से आके ऊपर जाना चाहिए, तो आप बस इस पर ध्यान दीजिए, प्राइस यहाँ से आकर ऊपर जाएगा। और बाकी Empower India लिमिटेड के जो काम है, जो फंडामेंटल, इसके बारे में मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, आगे भी इसके बारे में आप लोग कहेंगे तो मैं वीडियो बनाकर अपडेट करूंगा। काम यही है कि I T से रिलेटेड कंपनी प्रोडक्ट्स बनाती है और I T से संबंधित सेवाओं को देती है, तो ये काम काफी बढ़िया है। काम के बेसिस पे शेयर प्राइस में लंबी अवधि में तेजी रहेगा। तो काम और फंडामेंटल को चिंता मत कीजिए, काम और फंडामेंटल दोनों ही कंपनी का स्ट्रॉन्ग है, इसमें कोई डाउट नहीं है। टेक्निकल एनालिसिस भी बढ़िया है, टेक्निकल जो डाटा बोलता है वह भी ठीक है, बस आपको इस स्टॉक में समय देना होगा। तो उम्मीद करता हूँ Empower India लिमिटेड के बारे में जो जानकारी आज मैंने आपको दी आपको समझ में आ रहा होगा। मन में कोई सवाल है, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।